नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका NewsUpdate विद पीसी पर। आज हम बात करेंगे कंगना रानौत के द्वारा जो ट्वीट किया गया है Mamata Banerjee की जीत पर, उसके बारे में। कंगना रानौत ने Mamata Banerjee की जीत पर इतना दुख हुआ कि उन्होंने बंगाल को दूसरा कश्मीर बनना बता दिया और उनके इस ट्वीट के ऊपर बीजेपी विधायक ने क्या प्रतिक्रिया दी है, उन्होंने कंगना रानौत को आड़े हाथों लिया है और क्या-क्या कहा है कंगना रानौत के बारे में, वो इसी रिपोर्ट में हम देखेंगे। ममता की जीत पर बंगाल को दूसरा कश्मीर बनने के बयान पर बीजेपी एमएलए ने किया ट्वीट, बोले मूर्ख औरत है कंगना रानौत। पश्चिमी बंगाल में Mamata Banerjee की प्रचंड बहुमत से जीत पर अभिनेत्री कंगना रानौत ने भाजपा के समर्थन में ट्वीट किया। इस ट्वीट में वह यहां तक लिख गई कि बंगाल में दूसरा कश्मीर तैयार हो रहा है। यूपी के गोरखपुर शहर से भाजपा के विधायक डॉक्टर राधा मोहन दास अग्रवाल कंगना के इस ट्वीट पर इस कदर भड़क गए कि उन्हें मूर्ख औरत तक कह डाला। पश्चिमी बंगाल में Mamata Banerjee की प्रचंड बहुमत से सरकार बनने पर फिल्म अभिनेत्री कंगना रानौत ने सोशल मीडिया पर टिप्पणी कर दी। उन्होंने भाजपा का समर्थन करते हुए आने वाले दिनों में बंगाल का हाल कश्मीर की तरह होने का दावा किया। इस पर गोरखपुर से भाजपा के नगर विधायक डॉक्टर राधा मोहन दास अग्रवाल ने उन्हें आड़े हाथों ले लिया। ट्विटर पर उन्होंने कंगना राणावत के हैंडल पर उन्हें मूर्ख औरत तक लिख डाला। उन्होंने कहा कि <clears throat> जहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और गृह मंत्री अमित शाह तक Mamata Banerjee को बधाई दे रहे हैं, वहां इस तरह की टिप्पणी करना पूरी तरह से गलत है। दो मई को हुई मतगणना में बंगाल में टीएमसी को मिली जीत के बाद कंगना ने एक के बाद एक कई ट्वीट किए। इनके जरिए कंगना ने बंगाल में भाजपा की हार पर अपना गुस्सा जाहिर किया। कंगना ने यहां तक लिखा कि आने वाले दिनों में बंगाल में जो खूनी खेल होगा उस पर आंखें बंद करना मुश्किल हो जाएगा। अब तक कई लोग मारे जा चुके हैं। हार के खौफनाक डर के बाद मिली यह नई शक्ति उन्हें और ज्यादा खून का प्यासा बना देगी। यह बहुमत ही दिल दुखाने वाला है। कंगना यही नहीं रुकी, उन्होंने लिखा, बांग्लादेशी और रोहिंग्या ममता की सबसे बड़ी ताकत है। जिस तरह की प्रवृत्ति दिख रही है उससे साफ पता चलता है वहां हिंदू अधिक संख्या में नहीं है। आंकड़ों के अनुसार बंगाली मुसलमान पूरे भारत में सबसे गरीब और सबसे वंचित हैं। अच्छा है दूसरा कश्मीर तैयार हो रहा है। कंगना के इस ट्वीट पर गोरखपुर के भाजपा विधायक डॉक्टर राधा मोहन दास अग्रवाल ने कड़ी आपत्ति जताई। उन्होंने ट्वीट पर प्रतिक्रिया में ट्वीट करते हुए अपनी टिप्पणी में लिखा, बहुत ही शर्मनाक कमेंट के दिया है। इस मूर्ख औरत को इतनी बेहुदी बातें करने के लिए चुनाव आयोग को इसके विरुद्ध कार्रवाई, सख्त कार्रवाई करनी चाहिए। उन्होंने आगे लिखा, मैं बीजेपी विधायक हूं और जानता हूं कि पीएम अमित शाह, जेपी नड्डा ने बहुत ही बड़प्पन के साथ Mamata Banerjee को जीत की बधाई दी। विधायक ने कहा कि चुनाव में हार जीत लगी रहती है। देश के प्रधानमंत्री, गृह मंत्री से लेकर हर नेता ने Mamata Banerjee को बधाई दी है। कंगना भाजपा की कथित समर्थक बनकर जो कुछ कहे या लिख रही है, वो पार्टी को भी कतई स्वीकार्य नहीं हो सकता। ऐसी बातें कहकर सुर्खियों में बने रहने की उनकी आदत हो गई है। यह स्वीकार नहीं किया जा सकता है कि हम हार गए हैं तो बंगाल कश्मीर में बदल गया है। कंगना कभी महाराष्ट्र को कश्मीर बताती है तो कभी बंगाल को। यह बिल्कुल गलत बात है। हमारी लड़ाई टीएमसी और Mamata Banerjee से है। हम मजबूती से लड़े, अब चुनाव खत्म हो गया, सबको बंगाल के लिए काम करना है। आगे यह भी कहा कि चुनाव आयोग संज्ञान ले। भाजपा विधायक ने कंगना की बातों पर चुनाव आयोग से संज्ञान लेने की मांग की है। उन्होंने कहा कि कंगना जीत हार को मजहबी रंग दे रही है। बंगाल में 27 प्रतिशत ही मुसलमान हैं, क्या वहां सभी मुसलमानों ने उन्हें वोट दिया? फिर बाकी वोट ममता को कहां से मिला? कंगना की बातें किसी भी कीमत पर स्वीकार नहीं की जा सकती है। वह अपनी राजनीति कर रही है, लेकिन उन्हें लोकतंत्र की मर्यादा का ख्याल रखना चाहिए। इस तरह से <clears throat> इस तरह से कंगना रानौत का गुस्सा भाजपा की हार के ऊपर निकला और टीएमसी के जीतने पर उन्हें इस कदर दुख हुआ कि उन्होंने बंगाल को कश्मीर बता दिया। कंगना रानौत महाराष्ट्र को भी कश्मीर बता चुकी है और इस तरह के कमेंट के लिए कंगना रानौत जानी जाती है, या हम ये कहें कि उनकी ये आदत हो गई है। इस रिपोर्ट में यही था कि कंगना रानौत का दुख किस तरह से झलका। अगर आपको ये रिपोर्ट पसंद आई है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। आप देख रहे थे news update with PC. Thank you.